नमस्कार, खगोलिय देविय रहस यानि कि सेलेस्टियल डिवाइन मिस्ट्री चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त राजीब रंजिन आईए आज हम बात करेंगे सवपन सास्त्र का जी हाँ, सवपन सास्त्र के अनुसार पहुत सारी बातें जो सपने में हमें दिखाई देती हैं उसका कुछ ना कुछ महत्त तो कुछ ना कुछ अर्थ होता है तो आज हम बात करेंगे सफेध हाथी का जी हाँ, अगर आपको सपने में कभी सफेध हाथी दिखाई दे तो उसका क्या महत्व है, उसका क्या मतलब है, उसका क्या अर्थ आपके जीवन में आने वाले दिनों में निकलने वाला है ऐसे तो सफेध हाती जिसको हम लोग एरावत के नाम से भी जानते हैं हम सभी जानते हैं कि देवताओं के जो राजा हैं इंदर देव उनके पास एरावत नाम का हाथी है और जो कि काफी औस्पीसियस काफी बहुमुल्य माना जाता है और जैसे कि हाथी की बात करें तो हाथी से आपको सम्रधी एश्वर्य आपको परसिद्धी पद परतिष्ठा इसका एक सिंबॉल होता है तो जब कभी अगर आपने सपने में सफेध हाथी देखा हो तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में बहुत ही एहम बदलाव की सुरुवात होने वाली है अभी आप जिस भी परिस्थिती में हैं उससे आप निकलेंगे और इस सपना आने के बाद हम आपको बता दी कि यह सपना लाखों कड़ों लोगों में किसी एक को आता है बहुत ही क्या बोलते हैं यूनिक है यह मतलब रेर यह सपना इसको माना जाता है सपनसास्त्र के अनुसार तो अगर आपने भी कभी सपने में सफेध हाथी देखा है तो इसका मतलब है कि आने वाले दिनों से यानि जब आपकी आँख खुली अगला दिन हुआ उस दिन से आपकी सम्र्धी का जो है ग्राफ वो उपर चड़ने लगेगा और धीरे धीरे आप भी इसको एहसास करेंगे आपके जीवन में अमुल्चूल बदलाव आ जाएंगे आप का जो राजनाइतिक हो या समाजिक हो या आर्थिक इस्थिति हो वो काफी मुचा उठने लगेगा और बहुत जल्द आपको जो एक आर्थिक एश्वर्य है उसकी प्राप्ति होगी धन, बल, मान, मर्यादा सब चीजों में आपको उन्नती देखने को मिलेगी और आने वाले दो से तीन महिने में आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा अब तक जो चीज़ें आपको लगती थी कि ये असंभव सी महसूस होती थी, कहीं से कोई रास्ते नहीं थे धन आने के, उन रास्तों से आपके पास धन आएगा, आपको सरकार या उच्छ पदस्त लोगों के साथ आपकी अच्छी सांठगाट बनेगी और आपका जीवन ए एक काफी ही सुखद होने वाला है, तो हमें लगता है कि सफेद हाती के सपने के बारे में आपको अच्छी जानकारी मिल गई होगी, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, तो खबोलिये देविये रहस्य चैनल को जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों के साथ ही शेयर करें, नमस्कार, आउब नमस्शिवे,